जय भोलेनाथ। शनिवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत को शनि प्रदोष के नाम से जाना जाता है। हमारे हिंदू धर्म में प्रदोष व्रत का बहुत महत्व है। हर महीने में दो प्रदोष पड़ते हैं, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। और प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव और माता पार्वती के साथ ही पूरे शिव परिवार की पूजा की जाती है। इस दिन प्रदोष काल के समय भगवान शिव की पूजा करने का विधान है। प्रदोष व्रत रखने से लंबी आयु का वरदान भी प्राप्त होता है, लेकिन शनि प्रदोष व्रत रखने वाले भक्तों को भगवान शिव के साथ ही शनि देव की कृपा भी प्राप्त होती है। इसलिए आज के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा के साथ ही शनि देव की पूजा अर्चना भी करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से भक्तों के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और मृत्यु के बाद उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। शनिदेव के गुरु भगवान शिव हैं, इसलिए शनि संबंधी दोष निवारण करने के लिए और शनिदेव की शांति के लिए शनि प्रदोष का व्रत रखा जाता है। संतान प्राप्ति की कामना के लिए शनि प्रदोष व्रत विशेष रूप से लाभदायी होता है। इस व्रत को रखने से शनिदेव का प्रकोप, शनि की साढ़े साती या फिर ढैया का प्रभाव भी कम हो जाता है। सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद के समय को प्रदोष काल कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि प्रदोष काल में भगवान शिव साक्षात शिवलिंग में प्रकट होते हैं और इसलिए इस समय भगवान का ध्यान करके उनका पूजन करा जाए तो उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत रखने से चंद्रमा के अशुभ असर और दोषों से भी मुक्ति मिलती है, यानी शरीर के चंद्र तत्व में सुधार होता है। चंद्रमा को मन का स्वामी माना जाता है, इसलिए चंद्र दोष संबंधी सभी परेशानियां भी इस समय व्रत रखने से दूर हो जाती हैं। जो भी भक्त उपवास रखते हैं उन्हें व्रत की कथा जरूर पढ़नी और सुननी चाहिए। अगर आप उपवास रखने में असमर्थ हैं तब भी आपको प्रदोष काल के समय भोलेनाथ की पूजा करके व्रत की कथा को पढ़ना या सुनना चाहिए। ऐसा होने से भी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो आज के इस वीडियो में आप सुनेंगे शनि प्रदोष व्रत कथा। अगर आप प्रदोष व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में जानना चाहते हो तो इसकी अलग से वीडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। शनि प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन समय में एक नगर में एक सेठ दंपति रहा करते थे। सेठ जी के घर में सारी सुख सुविधाएं मौजूद थी, मगर उनकी कोई संतान नहीं थी। इस कारण से सेठ और सेठानी हमेशा दुखी और चिंतित रहा करते थे। काफी सोच विचार करने के बाद सेठ जी ने अपने काम नौकरों को सौंपकर सेठानी के साथ तीर्थ यात्रा पर जाने का निश्चय किया और इस प्रकार वे तीर्थ यात्रा के लिए निकल पड़े। अपने नगर से बाहर निकलते ही उन्हें एक साधु महाराज मिले जो ध्यान की अवस्था में बैठे हुए थे।
सेठ जी ने सोचा क्यों न साधु महाराज से आशीर्वाद लेकर ही आगे की यात्रा तय की जाए। ऐसा सोचते हुए सेठ और सेठानी साधु के निकट जाकर बैठ गए। साधु महाराज ने जब बहुत देर बाद आंखें खोली तो उन्हें पता चला कि सेठ और सेठानी बहुत समय से उनके आशीर्वाद की प्रतीक्षा में यहीं पर बैठे हुए हैं। तब साधु ने बिना कहे ही सेठ और सेठानी से कहा कि मैं तुम्हारे दुख का कारण जानता हूँ, तुम शनि प्रदोष का व्रत रखो, इससे तुम्हें संतान सुख अवश्य ही प्राप्त होगा। तब साधु महाराज ने सेठ और सेठानी को प्रदोष व्रत की विधि बताई और भगवान शंकर की वंदना भी इस प्रकार करने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि तुम इस प्रकार प्रदोष काल के समय भगवान शिव की वंदना करना। हे रुद्रदेव शिव नमस्कार, शिव शंकर जगत गुरु नमस्कार, हे नीलकंठ सुर नमस्कार, शशि मौली चंद्र सुख नमस्कार, हे उमाकांत सुधी नमस्कार, उग्रत्व रूप मन नमस्कार, ईशान ईश प्रभु नमस्कार, विश्वेश्वर प्रभु शिव नमस्कार। सेठ और सेठानी ने साधु महाराज को प्रणाम किया और उन्हें धन्यवाद कर उनका आशीर्वाद लेकर वे तीर्थ यात्रा के लिए आगे निकल पड़े। तीर्थ यात्रा पूरी करके घर आने के बाद सेठ और सेठानी दोनों ने मिलकर शनि प्रदोष व्रत रखने का निश्चय किया और फिर विधिवत व्रत का पालन किया। भगवान के आशीर्वाद और व्रत के प्रभाव से जल्दी ही उनके घर में एक सुंदर पुत्र का जन्म हुआ। इस प्रकार खुशियों से उनका जीवन भर गया। शनि प्रदोष व्रत रखने वाले भक्तों की सभी मनोकामनाएं भगवान शिव जरूर पूर्ण करते हैं। प्रेम से बोलिए भोले शंकर भगवान की जय, शनिदेव महाराज की जय। उम्मीद है ये कथा आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।